नेपाल देश में शिवपुरी नामक नगर में यशिकेतु नामक राजा राज करता था। उसके चंद्रप्रभा नाम की रानी और शशिप्रभा नाम की लड़की थी। जब राजकुमारी बढ़ी हुई तो एक दिन वसंत उत्सव देखने बाग में गई। वहां एक ब्राहमन का लड़का आया हुआ था। दोनों ने एक दूसरे को देखा और प्रेम करने लगे। इसी बीच एक पागल हाथी वहां दोडता हुआ आया। ब्राहमन का लड़का राजकुमारी को उठा कर दूर ले गया और हाथी से बचा दिया। शशिप्रभा महल मे चली गई पर ब्राहमन के लड़के के लिए व्याकुल रहने लगी। उधर ब्राहमन के लड़के की भी बुरी दशा थी। वह एक सिद्गुरू के पास पहुचा और अपनी इच्छा बताए। उसने एक योग गुटिका अपने मूँ में रखकर ब्राहमन का रूप बना और एक गुटिका ब्राहमन के लड़के के मूँ में रखकर उसे सुन्दर लड़की बना दिया। राजा के पास जाकर कहा मेरा एक ही बेटा है। उसके लिए मैं इस लड़की को लाया था पर लड़का न जाने कहां चला गया। आप इसे यहां रख ले। मैं लड़के को धूंदने जाता हूं। मिल जाने पर इसे ले जाओंगा। सिद्गुरू चला गया और लड़की के भेस में ब्राहमन का लड़का राजकुमार के पास रहने लगा। धीरे धीरे दोनों में बड़ा प्रेम हो गया। एक दिन राजकुमारी ने कहा मेरा दिल बड़ा राजकुमार उसे देखकर बहुत प्रसंद हुई। तबसे वह रात को रोज गुटिका निकाल कर लड़का बन जाता, दिन में लड़की बना रहता। दोनों ने चुपचाप विवाह कर लिया। कुछ दिन बाद राजा के साले की कन्या म्रिगांकदुता का विवाह दीव दिता को घर तो ले गया, लेकिन उसका हरिदव उस कन्या के लिए व्याकुल रहने लगा उसकी ये दशा देखकर दिवान बहुत हैरान हुआ। उसने राजा को समाचार भेजा। राजा आया, उसके सामने सवाल था कि धरोहर के रूप में रखी हुई कन्या को वह कैसे दे दूसरी और यह मुश्किल की न दे तो दिवान का लड़का मर जाए। बहुत सोच विचार के बाद राजा ने दोनों का विवाह कर दिया। बनाव्टी कन्या ने ये शर्ट रखी कि चून की वह दूसरे के लिए लाई गई थी, इसलिए उसका ये पतिछा महीने तक यात् चला गया। उसके जाने पर दोनों आनम से रहने लगे। ब्रहमन कुमार रात में आदमी बन जाता और दिन में कन्या बना रहता। जब छह महीने बीतने को आये तो वह एक दिन म्रिगांकदता को लेकर भाग गया। उधर सिद्गुरू एक दिन अपने मित्र शशी को यु वह राजी हो गया और राजकुमारी का विवाह शशी के साथ कर दिया। घर आने पर ब्रहमन कुमार ने कहा ये राजकुमारी मेरी स्त्री है। मैंने इससे गंधर्म रीती से विवाह किया है। शशी ने कहा यह मेरी स्त्री है क्योंकि मैंने सब के सामने विदी पूर्वक ब्याह किया है। बेताल ने पूछा, शशी दोनों में से किस की पत्नी है। राजा ने कहा, मेरी राय में वह शशी की पत्नी है, क्योंकि राजा ने सब के सामने विदिपूर्वक विवाह किया था। ब्राहमन कुमार ने तो चोरी से ब्याह किया था। चोरी की चीज पर चोर का अधिकार नहीं होता इतना सुनना था कि बेताल गायब हो गया और राजा को जाकर फिर उसे लाना पड़ा रास्ते में बेताल ने फिर एक कहानी सुनाए